नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल TechnicalbakBak में। और आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके व्हाट्सएप में कोई भी कन्वर्सेशन, कोई भी वीडियो, कोई भी पिक्चर, कोई भी बातचीत, कोई भी डिटेल्स डिलीट हो गई हो बाय मिस्टेक और जानबूझ के, तो आप उसे कैसे रिकवर कर सकते हैं। जी हाँ, व्हाट्सएप का अगर डाटा डिलीट हो गया हो तो आप उसे कैसे रिकवर कर सकते हैं, यही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, कहीं पे स्किप मत कीजिएगा। स्टार्ट करूँ बताना उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन पे सब्सक्राइब लिखा होगा, वहाँ पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए नीचे। एंड इसके बाद से घंटे का बटन आएगा, उस पर भी इस तरह से क्लिक कर दीजिए, जिससे कि जो भी वीडियो हम अपलोड करते हैं उसकी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिल जाया करे। तो चलिए जानते हैं कि कैसे आप व्हाट्सअप से डिलीट डाटा, किसी भी तरह का डाटा आप रिकवर कर सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको कुछ चीज़ें साथ-साथ समझाता चलता हूं जिससे कि आपको बहुत सारी चीज़ें कंफर्म हो जाएंगी। मैं दो व्हाट्सअप यूज करता हूं, एक मेरा है व्हाट्सअप का बिजनेस ऐप और एक सिंपल व्हाट्सअप। तो दोनों में से कोई भी डाटा आपका अगर डिलीट हो जाता है तो आप उसको बड़ी आसानी से रिकवर कर सकते हैं। इससे पहले आप इस बात समझ लीजिए कि आपके व्हाट्सअप का जो रिकॉर्ड होता है वो दो जगह पे स्टोर होता है। एक तो आपके गूगल ड्राइव में होता है, जो आपका ईमेल आईडी होता है। जैसे ये देखिए, राइट क्लिक करिए, सेटिंग में आइए, यहाँ पे चैट में आइए, यहाँ पे आपको बैकअप में आना होगा। आप देखिए आपकी ईमेल आईडी पे आपका बैकअप बनता रहता है। यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं daily backup, monthly backup, weekly backup, yearly. जब भी आप यहाँ पे जो सेट कर देंगे उस डेट में, उस टाइम पे आपका बैकअप बनता जाएगा। आप इसे मैनुअल भी कर सकते हैं कि जब आप क्लिक करें तब आपका बैकअप बने। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हुआ। लेकिन अगर आपका डाटा आज अगर डिलीट हो गया है, आपने बैकअप नहीं लिया है, तो क्या करेंगे आप, तो कैसे उसे रिकवर करेंगे, ये आप समझ लीजिए। तो अपने फ़ोन के सेटिंग में मत जाइए, मेरा नोकिया का फ़ोन है तो मैं डायरेक्ट यहाँ पे फ़ाइल पे क्लिक करता हूँ। आपके फ़ोन में भी फ़ाइल होगा, हाँ, फ़ाइल में चले जाइए। डायरेक्ट आपको आना है इंटरनल स्टोरेज में। अगर आपके फ़ोन में एसडी कार्ड लगा है तो आप वहाँ चेक कर लीजिएगा, अदरवाइज़ मेरे में एसडी कार्ड नहीं लगा है तो मेरे फ़ोन में ही या इंटरनल स्टोरेज में जब आप आएंगे तो दोनों ऐप यहाँ पे शो करेगा। यानी व्हाट्सअप अगर आप दो यूज करते हैं तो दोनों शो करेगा, सिंगल यूज करते हैं तो सिंगल शो करेगा। तो हम मान लेते हैं यहाँ व्हाट्सअप है दो नीचे सबसे लास्ट में, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पे तीन आपको फोल्डर दिखेंगे, बैकअप, डाटाबेस और मीडिया। यहाँ पे आपको डेटाबेस पे क्लिक करना है दोस्तों।
डेटाबेस में दोस्तों आपके फ़ोन में daily व्हाट्सएप के द्वारा बाय डिफ़ॉल्ट लॉग फाइल बनती रहती है, यानी लॉग बैकअप बनता रहता है। सात दिन का रिकॉर्ड ये बनता है। सात दिन के अंदर अगर आपका कोई डाटा डिलीट हुआ है तो आप उसे रिकवर कर सकते हैं। सात दिन बाद ये दोबारा से पहला वाला ख़त्म हो जाता है, दूसरा वाला उस पर रिप्लेस हो जाता है, ये ऑटोमेटिक बनता रहता है। तो आपको दो चीज़ें पता होनी चाहिए। पहला, किस डेट में आपका डाटा लॉस हुआ था। मान लीजिए आज दो दिन पहले मेरा डाटा लॉस हुआ था, आज बारह तारीख है, यानी दस तारीख को अगर मेरा डेटा डिलीट हो गया था, किसी का कन्वर्सेशन डिलीट हो गया था, photo वीडियो कुछ भी डिलीट हो गया था व्हाट्सअप से, तो सिंपल आप देख लीजिए यहाँ पे तारीख लिखा हुआ है बारह तारीख, ग्यारह तारीख, दस तारीख। तो दस तारीख वाले पे मुझे क्लिक करना है। ये देखिए सेलेक्ट किया आपने, ऊपर तीन पॉइंट्स बने, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे दोस्तों रीनेम पे आपको आना है और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको डेट जो है उसे डिलीट कर देना है। ये देखिए डेट के अलावा कुछ भी और डिलीट मत कीजिएगा। ये देखिए आप यहाँ पे सिर्फ डेट को डिलीट कर दीजिए, जो डेट लिखा है इसे ओके कर दीजिए। ये देखिए सबसे ऊपर ये आ चुका है, आ गया है। बस उसके बाद इसे बंद कीजिए। आपको जो भी व्हाट्सअप आप यूज करते हैं, मैं बिजनेस यूज करता हूँ और सिंपल वाला भी यूज करता हूँ, आप उस व्हाट्सअप को प्ले स्टोर में आके या फिर जहाँ से भी आप ऐप में भी जा सकते हैं और वहाँ से उसको अनइंस्टॉल कर दीजिए। जी हाँ, आप उसको अनइंस्टॉल कर दीजिए, अपने फ़ोन से इस ऐप को अनइंस्टॉल कर दीजिए और उसके बाद दोबारा आप उसको इंस्टॉल कीजिए। तो आपको वही नंबर वगैरह वेरीफाई करेगा और पूछेगा कि आपका रिस्टोर करना है, आप यस करिएगा। आप यस करेंगे वो आपके जिस डेट का आपने डिफाइन किया था, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, यानी सात दिन के अंदर का डाटा एज इट इज़ आपको रिकवर हो जाएगा और आपके व्हाट्सएप में वो शो करेगा। जी हाँ, बिल्कुल आपके व्हाट्सएप में वो जो डेटा आपका लॉस हुआ था दो दिन पहले या सात दिन के अंदर जो डेटा लॉस हुआ था वो आपको वापस मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने डिलीट व्हाट्सएप की किसी भी प्रकार के डाटा को रिट्रीव कर सकते हैं, रिकवर कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको बात समझ में आई होगी। अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो, समझ में आई हो, तो इस वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं daily ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स बताता रहता हूँ अपने चैनल पे। मिलूंगा फिर अगले वीडियो में कुछ और ऐसी इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर है, बाय दोस्तों।